Hello everyone, welcome back to my channel. आज की रेसिपी का इंट्रोडक्शन देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन रेसिपी है। कॉमन एज इन कि हर गर्मी के मौसम ये रेसिपी तो बनता ही बनता है हर किसी के घर। आज मैंने सोचा कि मैं आम की रेसिपी ले आऊँ। अब आम की रेसिपी आपको लग रहा होगा इसमें नया क्या है। नया ये है कि ये मैं अपने तरीके से बताने वाली हूँ कि मेरे घर पे किस तरीके से बनता है। हालांकि सभी का आम का अचार बनाने का तरीका अलग होता है। मेरा जो तरीका है वो बिना ताम झाम के बहुत ही ज़्यादा आसानी से आप ये रेसिपी बना सकते हैं। मतलब यहाँ पे ताम झाम नहीं है और बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से आप बहुत ही ज़्यादा टेस्टी अचार बना लेंगे। मसाले में भी बहुत ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी मसाला का यूज़ नहीं करा है, बहुत ही सिंपल येट ऑथेंटिक और टेस्टी रेसिपी आपका बन के तैयार होगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो अब देखिए मसाले में मैंने सरसों जो है छः बड़ी चम्मच सरसों ले लिया है। उसके बाद जो है यहाँ पे मैंने ले लिया है ये अजवाइन। अजवाइन जो है यहाँ पे दो बड़ी चम्मच है। कलौंजी जो है दो बड़ी चम्मच है। सरसों जैसे कि बताया छः बड़ी चम्मच है। सूखी लाल मिर्च जो है यहाँ पे मैंने लिया है पाँच बड़े चम्मच। मेथी लिया है चार बड़ी चम्मच। और ये सारे जो मसाले हैं इनकी क्वांटिटी जो है मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। एक बार आपको फिर से बताती हूँ। सरसों छः बड़ी चम्मच रहेगा यहाँ पे, सूखी लाल मिर्च पाँच बड़ी चम्मच, यहाँ पे मेथी जो है चार चम्मच लिया है बड़ी चम्मच, सौंफ पाँच बड़ी चम्मच, जीरा पाँच बड़ी चम्मच, धनिया साबुत तीन बड़ी चम्मच, अजवाइन दो बड़ी चम्मच, कलौंजी दो बड़ी चम्मच। इन सबको जो है हल्का सा भून लेंगे। तो ये सारे मसालों को भून लिया। सरसों को अलग भूनना है तो सरसों को अकेले अलग से भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनेंगे क्योंकि सरसों अगेन कड़वा पड़ जाता है। तो बहुत थोड़ा सा, बहुत ही थोड़ा सा एक मिनट तक इसको भून के तुरंत हम इसे निकाल लेंगे। साथ में इसी गर्म पैन में, क्योंकि पैन गर्म है तो हम क्या करेंगे, जो सूखी लाल मिर्च है ना इसको हल्का सा चला लेंगे ताकि इसके अंदर से मॉइस्चर हट जाए और थोड़ा सा सौंधा सा हो जाए, कड़क हो जाए, थोड़ा सा क्रिस्प हो जाए बस। उसके बाद क्या करूँगी, इस जो लाल मिर्च है ना इसको हमें दरदरा फाइन पाउडर तैयार करना है। यहाँ हम लाल मिर्च पाउडर नहीं यूज़ करेंगे, ये यूज़ करेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जितने भी मसाले हमने भुन रखे थे उनको क्या करना है, मिक्सर ग्राइंडर में चलाकर इनका कोर्स पाउडर तैयार कर लेना है। दरदरा सा पाउडर आप इनका तैयार कर लें, बिल्कुल ऐसा। तो देखिए हमने दरदरा पाउडर इसका तैयार कर लिया है। साथ में जो सूखी लाल मिर्च थी उसको क्या करेंगे, अगेन उसका भी जो है हम इस तरीके से दरदरा सा पाउडर तैयार कर लेंगे। अब आम जो है मैंने ढाई किलो के करीब आम लिया था, जिसको अच्छी तरीके से धोकर काट कर इनके धूप में दिखा दिया, ताकि इनको जो है मैंने एक दिन धूप दिखाया ताकि इनके अंदर से सारे मॉइस्चर हट जाए। ये मॉइस्चर नहीं है इसमें। अब क्या करेंगे, इसमें हम जितने भी मसाले थे वो सारे मसाले जो है इसमें ऐड कर देंगे। तो आप सबसे पहले जो पाउडर्ड मसाले मैंने आपको बताए वो ऐड कर दीजिए। हमने लाल मिर्च यहाँ पे ऐड कर दिया है, जो हमने अभी दरदरा पीसा जो हमने तैयार किया है घर पे। बिलीव मी, मार्केट वाले लाल मिर्च से ज़्यादा अच्छा टेस्ट इसमें आता है। कलौंजी डाल देंगे, अजवाइन डाल देंगे। ध्यान दें कि कलौंजी और अजवाइन को हमने भुना नहीं था। हल्दी यहाँ पे तीन बड़ा चम्मच डालेंगे। कलौंजी और अजवाइन को आपको भुनना नहीं है, बाकी सारे मसाले भुन लेने हैं। नमक यहाँ पे छः बड़ी चम्मच डालेंगे क्योंकि नमक प्रिजर्वेटिव का काम करेगा यहाँ पे।
साथ में जो है नमक ऐड कर लेने के बाद अच्छी क्वालिटी का हींग दो बड़ा चम्मच भर भर के डालिए और तेल तेल जो है तीन कप के करीब भर के हम डालेंगे, बड़ी कप से तीन बड़ी कप तेल। तेल अच्छी क्वांटिटी में जाता है क्योंकि अचार जो है सिर्फ और सिर्फ नमक और तेल के वजह से लंबे समय तक स्टोर रहता है। तो पहले क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा जो है तेल वेल डालकर एक साथ तीन बड़ा कप नहीं ऐड करने वाले हैं। पहले हम डालेंगे, मिक्स करेंगे, डालेंगे, मिक्स करेंगे, ये प्रोसेस को फॉलो करना है। तो देखिए फिर से मैंने थोड़ा सा तेल ऐड किया, मतलब जितना मैंने आपको क्वांटिटी बताया था कि तीन कप ऐड करना है वो एक साथ नहीं, थोड़ा थोड़ा करके। तो देखिए इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स कर लेने के बाद अब क्या करूँगी, इसे तीन से चार दिन धूप दिखाऊंगी, उसके बाद मिलते हैं। तो देखिए ये रिज़ल्ट है अचार का चार दिन बाद। चार दिन बाद देखिए हमारा अचार जो मैंने अच्छी तरीके से, गर्मी का मौसम था, बहुत कड़क धूप हो रही थी, तो मैंने इन्हें धूप दिखाया अच्छी तरीके से। सुबह से शाम ये चार दिन लगातार धूप में रहे हैं और उसके बाद जो है ये अच्छी तरीके से जो है तेल रिलीज़ किया है। तेल मैंने बहुत सफिशिएंट डाला था, तेल बहुत ज़्यादा नहीं था, तो तेल बहुत ही प्रॉपर था। अच्छी तरीके से तेल रिलीज़ कर दिया, आम पक भी चुका है और अचार में जो है सारा मसाले का टेस्ट आ चुका है। बहुत ही बेहतरीन अचार बन के तैयार हो गया है। अब आप क्या कर सकते हैं, इस अचार को किसी अच्छे तरीके के बड़े से जार में, पहले जार को अच्छी तरीके से धो लें गर्म पानी में, गुनगुने पानी में, उसे अच्छी तरीके से धूप दिखाकर मॉइस्चर हटा लें और उस जार में आप भर के रख दें। ध्यान दें कि आप जब भी जो है चम्मच वगैरह यूज़ कर रहे हों तो वो चम्मच जो है बहुत ड्राई हो, उसमें हल्का सा भी जो है पानी या मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, वरना आपका अचार ख़राब हो जाएगा। इन चीज़ों का अगर आप ध्यान देंगे तो ये जो अचार हमने बनाकर तैयार किया है ये आराम से जो है दो तीन चार साल चल जाएगा। ऑल्दो ये अचार जो है दो तीन चार साल चलने लायक है नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा टेस्टी बना है तो जल्दी ही ख़त्म हो जाएगा। मेरे घर पे ये अचार वगैरह टिकते हैं नहीं जल्दी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जल्दी ख़त्म हो जाता है, सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो इस तरीके से जो है जो मैंने आपको आज वीडियो बताया वो मेरे घर पे इस तरीके से अचार बनता है। ये है मेरे घर का तरीका जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान है और मुझे लगता है कि इससे आसान वीडियो आपको कहीं नहीं मिलने वाला। तो इसे ट्राई करिएगा, शेयर करिएगा। हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए good bye and stay tuned.